गाइस अगर आप भी सैमसंग के किसी भी फोन को यूज करते हो और आपने गलती से उसमें सेफ मोड एक्टिवेट कर लिया है और अब आप उसको डीएक्टिवेट करना चाहते हो, हटाना चाहते हो, तो आप बिल्कुल ही सही वीडियो को देख रहे हो। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको लाइव जो है सैमसंग के फोन में सेफ मोड को हटाना सिखाऊंगा और उसके साथ मैं आपको ये भी बता दूंगा कि सैमसंग के फोन में सेफ मोड लगता कैसे है। दोस्तों तो आप लोग यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो, ये मेरा सैमसंग का एम फिफ्टी वन फोन है और मैंने इसमें गलती से सेफ मोड को एक्टिवेट कर लिया है। जैसा कि आप यहाँ पे नीचे में देख सकते हो, यहाँ पे लिखा भी हुआ है सेफ मोड। अब मैं इसको अगर हटाना चाह रहा हूं तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, मुझे अपने पावर वाली की को प्रेस किए रहना होगा। उसके बाद मुझे यहां से अपने फोन को रीस्टार्ट कर लेना होगा। तो मेरा फोन जो है अभी यहाँ पे रीस्टार्ट हो रहा है। फाइनली गाइस मेरा फोन जो है रीस्टार्ट यहाँ पे हो चुका है और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो सेफ मोड था वो यहाँ पे डीएक्टिवेट हो चुका है, पूरी तरह से मेरे फोन से हट चुका है। तो दोस्तों ऐसे करके आप अपने सैमसंग के किसी भी फोन में सेफ मोड को डिसेबल कर सकते हो, उसको डीएक्टिवेट कर सकते हो। गाइस अब आप जान लीजिए आपके फोन में सेफ मोड लगता कैसे। दोस्तों आपके फोन में सेफ मोड तब लगता है जब आप अपने स्विच ऑफ वाली की को देर तक प्रेस किए रहते हो, उसके बाद आपके सामने सेफ मोड का ऑप्शन आ जाता है और अगर आप उस पर गलती से क्लिक कर देते हो तो आपका फोन जो है रिस्टार्ट होकर ऑन होगा और आपके फोन में सेफ मोड एक्टिवेट हो जाएगा। और अगर आप उसको डीएक्टिवेट करना चाहते हो तो उसके लिए आपको अपने फोन को फिर से जो है रिस्टार्ट करना होगा। उसके बाद आपके फोन से सेफ मोड जो है डीएक्टिवेट हो जाएगा, मतलब कि सक्सेसफुली हट जाएगा। तो दोस्तों ऐसे करके आप अपने फोन में सेफ मोड को हटा सकते हो और कैसे लगता है वो भी मैंने आपको इस वीडियो में लाइव बता दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज यार वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपको इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस जो है देता रहता हूं। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई ट्रिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।